मंदिर और मूर्तियों के सहर आयुद्या में इस बार की रामनोमी बेहत खास होगी क्योंकि वीते 22 जनवरी को प्रभुराम अपने भवे महल में विराजमान होए हैं और प्रभुराम के विराजमान होने के बाद लगभग 500 वरसो के संघर्ष के बाद पहली बार राम के दरबार में रामनोमी अदभुत होगी इस बार की रामनोमी सबसे अलग होगी क्योंकि जब प्रभुराम का जन्म होगा दोपहर ठीक 12 बजे उस दौरान भगवान सूर्य उस दोरान पूरा देश आश्यर चकित होगा इतना ही नहीं आयोध्या के राम मंदिर में अध्यात्म पर बिग्यान का अनूठा संगम भी देखने को मिलेगा इसके अलामा रूणकी के बैग्यानिकों ने प्रभुराम के माथे पर पढ़ने वाले सूर की किर्णों का ट्रायल भी पूरा कर लिया है अब 17 अप्रेल को दोपहर 12 बजे प्रभुराम के मंदिर में भगवान सूर दर्शन करते नजर आएंगे यानि कि धार्मिक मानता भी है कि तरेता यूग में जब प्रभुराम जन्म लिये थे तो भगवान सूर एक महिने तका यूद्या में रहकर प्रभुराम का दर्शन कर रहे थे ठीक उसी प्रकार अब कल्यूग में भी तरेतायूग का दरिष्य देखने को मिले گा जब सूर्द्यों अपनी रोषणी के माध्यम से प्रभु राम का दर्शन करेंगे। अभी इसका जो प्रियोग होगा वो उस दिन होगा जिससे भगवान राम का जन्मुस्व मनाई जाएगा। और इसे लिए अभी मात प्रश्चन है और प्रश्चन में जैसा कि विज्ञान को ने जो खोच किया और जिस प्रकार से प्रयास किया वो बहुत ही सराहनी है और बहुत ही अद्भुत है क्योंकि भगवान राम लला के ठीक लेलार पर सूज का किरण जैसे दिखाई दे रहा है जैसे मानलों होता है भगवान सुर्ज उदे हो रहे हैं और सासरों में जब भगवान राम को यहां अतार हुआ था उस समय भी मास दिवसका दिवसभा मर बने जाने कोई सुर्ज भगवान एक महीने तक यहां रुके होई थे तो वह अद्भुत दिश्चन उस समय का तेता जुका कि तो अब इस परकार का जो भगवान राम प्राण पतिश्चा हो गई हो विराजमान हो गए हैं उनका भी दृष्चि यह दिखाई देगा यह दिखाई देगा राम नौमी की दिन भगवान राम जिससे जम देंगे और उसी दिन इसका प्रियोग किया जाएगा इतना आनन्द आ रहा था इतना आनन्द आया और उस आनंद विभर हो गए हम कि अरे ऐसा दिर्ष्ट है मानु भगवान राम त्रेटा जूकी राम है और उसी समय भगवान सुरुद्व हो रहे हैं और यह दिर्ष्ट जो है अत्मिनामद्भूत और बिलक्षण रहा